तो हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। तो साथियों, हम इस वीडियो में बात करेंगे आईटीआई सेकंड मेरिट लिस्ट के बारे में और साथ ही साथ जानेंगे आप सभी का जो है मेरिट लिस्ट kab aaegi, उसके बाद हम जानेंगे आप सभी के एडमिशन के बारे में और साथ ही साथ कुछ इन्फॉर्मेशन है जो हम आपको शेयर करेंगे। तो साथियों, आप सभी बहुत सारे छात्र जो हैं बार बार कमेंट कर रहे हैं कि सर मेरिट लिस्ट kab aaegi, मेरिट लिस्ट kab aaegi. हालांकि इसके पहले भी हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया था, उसमें मैंने बताया था कि आप सभी की मेरिट लिस्ट कब आई थी। उसके पहले एक और बहुत सारे छात्र कमेंट कर रहे हैं सर जिन्होंने फ्रीज और फ्लोट कराया था, फ्रीज और फ्लोट का मतलब जिन्होंने कॉलेज और ट्रेड को चेंज कराया था, उनका क्या है, उनका एडमिशन पहले होगा या पहले जिनका second merit list में नाम नहीं आया है पहले उनका होगा। तो हम बता दें साथियों, जिन छात्रों ने फ्रीज और फ्लोट कराया है, मतलब आईटीआई में एडमिशन लिया था, पहले मेरिट लिस्ट में नाम आया था उनका, लेकिन उन्होंने क्या किया, अपने कॉलेज को चेंज कराया या ट्रेड को चेंज कराया। तो ऐसे में क्या हुआ, सबसे पहले जो वरीयता दी जाएगी वो दी जाएगी फ्रीज और फ्लोट वालों को। जिन लोगों ने फ्रीज और फ्लोट कराया सबसे पहले उन्हें जो है उनका एडमिशन में नाम आएगा, मेरिट लिस्ट में नाम उनका आएगा। उसके बाद जो बचे हुए छात्र हैं उनका नाम जो है second merit list में जारी किया जाएगा। और हम आपको बता दें, अभी जो एडमिशन हुआ सभी जगह मिला के मात्र पैंतीस परसेंट, बहुत ज़्यादा जिस जगह पे फुल हुआ है, मैक्सिमम पैंतीस परसेंट सीट जो है वो फुल हो पाई, उससे ज़्यादा सीट कहीं कहीं भी किसी भी डिस्ट्रिक्ट में नहीं फुल हुई है। तो आईटीआई एडमिशन बहुत सारे चांस है, बहुत सारे कम परसेंटेज वालों के भी। तो अगर उसके बाद नहीं होता है, सीट बचती है तो उस पर भी एडमिशन हो जाते हैं। तो कम मेरिट लिस्ट वाले या जिनका कम हाई स्कूल में नंबर है तो वो भी ज़्यादा डरे नहीं, क्योंकि उनका भी एडमिशन इस बार होने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है, क्योंकि एडमिशन जो है बहुत ही कम हुए है। और साथ ही साथ साथियों, आप सभी की स्कॉलरशिप का जो फॉर्म है, स्कॉलरशिप के जो भी फॉर्म डॉक्यूमेंट लगते हैं, आय जात निवास आधार कार्ड जो भी है, सारे डॉक्यूमेंट बनवा लीजिए। अगर आप सभी के आधार कार्ड में मोबाइल नंबर ऐड नहीं है तो आप अभी उसे जाकर ऐड करवा लीजिए, क्योंकि स्कॉलरशिप के लिए बहुत ज़्यादा दिन का समय नहीं दिया जाएगा। स्कॉलरशिप के ऑनलाइन फॉर्म जो है भरने चालू हो गए। हमने जो है अभी दो तीन दिन पहले उस पर वीडियो बनाई है, कैसे आपको भरना है, कैसे लॉक करना है। कुछ हमारे आईटीआई के जो भी छात्र थे उनका जिनका एडमिशन हुआ था, अभी हमने क्या किया, उनका कुछ छात्रों का एडमिशन के बाद तुरंत स्कॉलरशिप का फॉर्म भराकर हमने जमा करा दिया था। अगर अभी नहीं किया है तो आप एक काम जरूर करना, आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट करा लेना और जो भी नाम आपके आधार कार्ड में है वही आपके नाम मार्कशीट में होने चाहिए। अगर दोनों में गलत होता है तो इन्हें करेक्शन करा लेना, क्योंकि नहीं तो आपका स्कॉलरशिप नहीं आएगा, आगे भी बड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो अब साथ ही साथ हम आप सभी को बता दें, आप सभी का जो मेरिट लिस्ट आने वाली है सेकंड वाली, वो second merit list आप सभी की जारी की जाएगी साथियों। पच्चीस को लास्ट डेट था, तो अगर पच्चीस हम पच्चीस में दस दिन जोड़ेंगे तो आप मान के चलिए आपकी जो मेरिट लिस्ट आएगी दो से चार के बीच में ही जारी कर दी जाएगी। तो आप सभी परेशान ना होइए, दो से चार के बीच में जैसे ही मेरिट लिस्ट आएगी, जैसे कल मेरिट लिस्ट आने वाली है तो आज हमारे कॉलेज में एक अप्लीकेशन आ जाएगा कि कल आपकी second merit list जारी की जाएगी। तो आप हमारे चैनल के माध्यम से बने रहें, जैसे second merit list जारी की जाएगी आप सभी का।
जो है वीडियो बना देंगे। आप सभी जो है तुरंत सारे डॉक्यूमेंट बनवा ही लिए हैं, उसके बारे में बना देंगे तो आप सभी एडमिशन ले सकते हैं। तो जो छात्र प्राइवेट से अपना आईटीआई करना चाह रहे हैं तो प्राइवेट से कर सकते हैं, लेकिन साथियों प्राइवेट से क्या है, प्राइवेट के लिए आप सभी को बहुत ही ज़्यादा जो है खर्चे देने पड़ते हैं। जैसे आप सभी के सरकारी में जो खर्चे लगते हैं, मान के चलिए साढ़े सात सौ रुपये में आपका पर ईयर खर्च लगता है, लेकिन वही प्राइवेट में आप सभी के जो खर्चे लगते हैं अठारह हज़ार से लेकर लगभग तीस हज़ार तक या पच्चीस हज़ार तक, जैसे जैसे आप सभी के कॉलेज हैं इतने खर्चे लग जाते हैं। तो आप सभी लोग सारे डॉक्यूमेंट तैयार कर लो, जैसे भी होगा हम आप सभी को बताएंगे। धन्यवाद।